अज मैं दोस्तों बिटामिन C के बारे में जानकारी दूँगा कि काम क्या करता है इसकी कित्ते रिक्वार्मेंट होती है कमी को कैसे पहचाने और किन चीजों में ज्यादा अमाउन में होता है और बढ़ भी जाये तो कैसे इसके लच्छन मिलते हैं इन सारे विश्चों में ज जुरत होती है रोज दिमांड होती है रोज आपको खाना चाहिए और अगर खाने में कमी होती है लंबे समय में धीरे धीरे तो विटामिन C के कमी के लच्छन आ जाएंगे वेच्टेबल में फूट्स में काफी अच्छी को अंडियम मिलता है अगर कोई निक्स फूर्ट से आपके सरी के अंदर जिसमें आक्सिडेट निकलते हैं इस वसी जैसे डियाक्शन होती है जो आक्सिजन के उट्राइजेशन होता है मेटोगंडए के अंदर वो दूसरा जब इंफ्लमेशन हो टिसी इंजरी हो बाहर को कोई केमिकल हो जैसे सिगरेट स्मोकिंग ले रहे हैं इन सारी रियक्शन में आक्सिडेट निकलते हैं यह आक्सिडेट आपके जो नार्मल बाडी के स्ट्रक्चर होता है जो सेल्स का स्ट्रक्चर हो उसको डैमेज कर देता है तो यह तो हो गई आक्सिडेट सरीर के अंदर फिर एंटी आक्सिडेट का समूँ होता है जो बैलें अगर बिटामिन C की कमी होती है, तो जो इनजरी होती है, आक्सिड़न मेडियेटे वो बढ़जाती है, घृससारी ऐसी इलनेस है जो आक्सिडशन के और होती है, इस विटीलिफ डियरियाटे चार्ड बेखाळ बेल vaccines की करी τον नवगा करता है। के फार्मेशन के फार्मेशन में कनेक्टिव टिस्यू के फार्मेशन में कोलेजन की ज़रूत होती है इसलिए एक इंपोर्टन काम करता है विटामिन सी आपके सरीर को मेंटेन करने के तीसरा जो काम होता है वो है आजे इम्यून मॉडलेटर जो इम्यून रिस्पांस है आपक प्लांट ओजिन का नान हीम आयरन हो विटामिन ची का शरीर के अंदर अगर इसलिए अगर बिटामिन ची की कमी होगी तो आयरन की डिफीचेंसी होने लगेगी इसके अलावा बहुत सारे enzymes होते हैं जिनमें AJ co-factor काम करता है जो toxins हैं उनको शरीर के अंदर से निकालता है इस तरह के various reaction vitamin C का रोल है इसलिए इसकी deficiency में अलग-अलग तरह की बीमारियां आ जाती है और कई बार तो यह बहुत ही खतरना के dangerous level को सकती है तब vitamin C कमी के कैसे लच्छन आते हैं उसको कैसे पहचाने तो vitamin C की कमी अमूमन नहीं होती ऐसे लोग जो fruits और vegetables लेते रहते हैं कुछ ऐसे person होते हैं जिसको मैं बताता हूं कि कौन हो सकते हैं जिनमें vitamin C कमी हो सकती है एक पहला group है वो smoker का है चाहे एक्ट्व स्मोकिंग हो चाह वैसे लोग जो स्मोक करते हैं उन्हीं vitamin C की demand बढ़ जाती है और इसी समय में बता देता हूं कि इतना vitamin C आपको कितना चाहिए रोज का कितना चाहिए requirement कितनी होती है तो आप एक में चार्ड लगा देता हूं वैसे जो नार्मल में requirement की बात करता हूं तो adult male है उसमें 90 mg पैड add कर लो या ज्यादा ही उसको कोई बाहर के pollution में जाना पड़ रहा है या ऐसी कोई जगा जहां पर pollution ज्यादा है तो उसको थोड़ा से requirement बढ़ जाएगी और जो female होती उसमें 75 mg पैड़े चाहिए पर अगर वो lactating है या pregnant है तो उसमें 35 mg पैड़े एक्स्टा एड़ कर सकते हो 310-115 mg पैड़े चीए नार्मल की requirement है तो पहला group है smoker का जो दूसरा group है वो elderly people का है जो लोग बूड़े हैं किसी special diet के कारण वो एक ही तरह के चीज़ें खा पा रहे हैं उनको अच्छे से खाना नहीं मिल दा है या ऐसे लोग जो खुद से खाना मनाते हैं तो उनमें भी एक चांसे से कह सकता है एक जैसे ही खाना खा रहे हैं या कुछ ऐसे लोग होते हैं जो किसी rituals के कारण च्रम बस एक ही तरह के खाना खा पा रहे हैं variety of foods ने ले पा रहे हैं ऐसे बच्चे जो hostel में रहते है एक जैसे ही food काफी दверж standards मिल रहा है तो यह कुछ लोग हो सकते हैं जिन में से वाइल करने से विटामिन सी कम हो जाता है वाइल करने से भी कम हो जाता है और रिस्टोर करने से कम हो जाता है और हाई रिस्क ग्रूप के और बात करें जो इंपोर्टन ग्रूप होता है ऐसे लोग जिनकों क्रोनिक इलनेस इसे जो कैंसर के लोग है जो डायलेसिस पे है जो chronic kidney की बीमारी से जूज रहे हैं या कोई पेट से संबधी बीमारी से माले बजावसन से जूज रहे हैं उनमें भी vitamin C किया तो कुछ में requirement मढ़ जाती है chronic illness में और कुछ cases में चुकि अबजाद में होगा तो ये सारे main group लो हैं इस तरह के लोगों में vitamin C कमी हो सकती है नार्मली vitamin C कमी नहीं होती है पिछले पहले के जवाने में बहुत सारे लोग जो यात्राइं करते हैं बिजर्श की यात्राइं जो सेलर वारा हुआ करते थे वो चुटके 30-30 दिन 40-40 दिन सालों महीनों बाहर रहते थे उन में vitamin C के कमी होती थी और इसकर भी एक जो अभी में condition बताऊंगा उसके कारणों की रित्व हो जाया करती थी तो यह बिसिकली इस तरह के group के जो ब्यक्ति हैं उनको vitamin C की कमी होने के chances है अब कमी योजली कप होती है vitamin C की ऐसा कोई ब्यक्ति जो रोज का 10 mg पैड़े से कम ले और एक महीने दो महीने अगर लगातार कमी बनी रहती है तब vitamin C की कमी हो जाती है और acute अगा deficiency हो चाती है sudden कमी होती है तो उस condition में scurvy मिमारी होती है और अगर gradually धीरे धीरी होती है तो उसके लच्छन थोड़े इस अलगाएंगे इसकर्बी में उचली क्या होता है सरीर के अंदर जो oxygen बनना होता है oxygenation की जो process है जो energy का production होता है oxygen metabolism कमजोर हो जाने से एक तो थकान बनी रहती है कमजोरी से लगती है ऐसा लगता है शरीर अस्वस्त है और दूसरा collagen के degradation से collagen कम होने से gum के अंदर मसूडों में swelling हो जाना और मसूडों में से खुन निकलना ये common problem होती है acute scurvy हो ऐसे अगर धीरे-धीरे किसी में कम हो रहा है vitamin C तो usually जो लच्छन आते हैं collagen की कमी के कारण आते है collagen जैसे reduce होगा वैसे ही skin के अंदर एक तो skin lessalis हो जाती है skin के जो hair होते हैं वो screw, carcass screw shape के हो जाते हैं तेड़े-मेड़े हो जाते हैं very follicular hemorrhage के कारण skin का सुस्क हो जाना skin के अंदर sand paper या appearance हो सकता है pinpoint hemorrhage हो सकते हैं पटेची हो सकती है या even purpura हो सकता है क्योंकि collagen blood vessels को support काता है इसलिए bleeding के जो chances हो बढ़ जाते हैं तो nasal bleeding हो सकती है कुछ cases में अगर किसी को चोट लगती है right तो bone healing delayed हो जाएगी कहीं infection होता है तो उसका घाव थोड़ा देर से भरेगा इस muscles के अंदर pain हो सकता है muscular pain हो सकता है जाएगनल body के अंदर कमजोरी हो सकती है right anemia हो जाता है चुकि vitamin C iron के absorption को promote करता है इसलिए iron की कमी होगी उससे anemia होगा moodsing होता है चिट-चिड़ा अंसा लगा रहता है joints के अंदर दर हो सकता है joint pain एक common problem होती है especially knee joints की चलने फिलने में दिक्कत है ऐसे bone के अंदर deformity हो जाना bone भी कमजोर हो जाना तो यह कुछ लचण होती है जो vitamin C की कमी करण होते है और vitamin C की कमी है तो चुकि infection सरीर के अंदर जल्दी हो सकता है vitamin C है जो immune modelator का आप करता है immune response को boost करता है इसलिए chances है कि जो infection especially cold हो गारा हूँ frequently इससे बीमार बने रहे हैं तो इस तरह के कुछ problems होती है और ऐसे ब्यक्तियों में जो especially heart संबंधी problem है chronicle less है heart की संबंधी problem बढ़ जाती है और vitamin C की कमी का कुछ और association मिलता है एक तो cancer बे मिलता है की vitamin C कमी से cancer होने के chance बढ़ जाते है उसके जो hyphosesis दी जाती है एक तो oxygen का level बढ़ जाता है और दूसरा immune response भी कम हो जाता है vitamin C carcinogens को remove करता है body से TSRA various mechanism मिला के cancer coincidence बढ़ता है दूसरा heart की भीमारी coincidence बढ़ता है again due to एक तो बढ़ता है कि आप सर्व स्क्रोसिस के chances बढ़ जाते है जो blood pressure है वो बढ़ता है जो nitric oxide जो basodilator की तरह काम करता है उसके level कम हो जाता है इसी तरह kidney की जो problem से उनका बढ़ जाना या आग के संबंधित problem है cataract का formation हो जाता है तो इस कुछ तरह की बीमारियां जिनके साथ vitamin C का link का पाता है study में common cold है जो सर्दिखासी जुखाम है vitamin C कमी में इनफेक्शन आने के chances तो ज़्यादा प्रहाववित नहीं होते है पर जो इसकी severity है और duration है cold का वो vitamin C कमी में बढ़ जाता है जिसनको सर्दिखासी जुखाम होता है vitamin C यूजली आज कल बोला जाता है कि या तो आप natural में जाए juice होगार आलो या तो vitamin C की tablet ले सकते हो क्योंकि वेनी फीशियल इफेक्ट होता है सर्दिखासी जुखाम में रहे तो यह सारी कुछ condition है जो vitamin C कमी में होता है पर इसे बात करते हैं कि vitamin C अगर बाड़ी के अंदर बढ़ जाए तो आप किस तरह के लच्छना दे vitamin C चुँकि water-soluble vitamin है इजली kidney के अंदर निकल जाता है जिता भी excess में आता है इसलिए कोई खाना खा रहा हूँ इससे vitamin C उसके बाड़ी में बढ़े ऐसा नहीं होता rare possibility है vitamin C की अधिकता तभी की होती है जब आप vitamin C का कोई supplement ले रहे है टेबले ले रहे है especially 2000 mg पर डे ले रहे हैं काफी दिनों तक राइट एकाथ अपते दस दिन तक यह महीनों तक तब बढ़ता है usually जो recommended dose होती किसी भी disease में किसी भी condition में पांसो मिलीग्राम पैड़े इससे ज़्यादा नहीं लेना maximum 1000 mg पैड़े तक ले सकते हैं 500 के उपर आप लोग है तो चूंकि store होता नहीं इसलिए जितनी भी अधिकता होगी इसको किटी निगालती है अगर आप ज़्यादा amount में ले रहे हो प्रावला में कुछ cases में iron के अबजाफशन बढ़ने से iron का deposition भी body के अंदर बढ़ सकता है तो यह बढ़ने की condition है अब बात करते हैं कि अगर किसी को vitamin C की कमी है तो क्या करें विटामिन C की कमी के लिए तीन चीज़े करना है तो अगर रिस्क फैक्टर उसको रिव्यूब करो इस्पेसली जैसे cigarette smoking है पैसी smoking है उसको बंद करो ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर कोई बहुत सारे लोग smoking करते हैं तो उस एरिया को avoid करो या smoking खुद कर रहा हो तो उसको बंद करो पहली चीज है दूसरी अगर अलग अलग तरहा कि food का combination try करो vegetables है fruits है अगर कुछ जो risk factor में बताया थे अगर उन में से है तो identify उसको रहताना है और दूसरी variety of food especially जो vegetables होती है और जो fruits है citrus foods है जैसे कि संत्रा है, मुसम्मी है, नीबू है इन में पपाया, ग्वाबा, पालक हो गया उसके अलबा broccoli हो गया राइट दूसरी vegetable जो green leafy vegetables होते हैं इन सब में अच्छी quantity मिलता है तो इनको खाये सलात के farm में लेजिए रा farm में लेजिए ज्यादा boil नहीं करना है steam करके ले सकते हैं इसके अलबा vitamin C की tablets आती है, supplementation उसको कुछ दिन ले सकते हैं 500 mg पायड़ है recommended dose है तो यह जो मैंने चीज़ें बताई हैं इन तीन तरीके से vitamin C की कमी की पूर्ती हो जाएगी आपको आपको समझे आगा होगा कि vitamin C करता क्या है इसकी कमी हो जातो कैसे पता चलेगा और दूसरा हमें क्या करना चाहिए मैंने vitamin C के बारे में आल्मूस सारी जानकारी देदी है फिर भी कुछ पूंचना हो तो पूंच सकते हैं comment में डाल दे अपना question right दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में